नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Shukla आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानकारी देंगे कि नए सत्र 2024-25 में आपको एक बीघा खेत पर कितना KCC यानी kisan credit card का लोन मिल पाएगा। जी हां दोस्तों, इस टॉपिक पर मैं पहले भी कई वीडियो बना चुका हूं, आप लोगों को जानकारी दे चुका हूं कि एक हेक्टेयर जमीन पर कितना KCC loan मिलेगा, एक एकड़ जमीन पर कितना KCC loan मिलेगा और एक बीघा जमीन पर कितना KCC loan मिलेगा। लेकिन दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि जो फसलों की लागत होती है वो प्रतिवर्ष घटती या बढ़ती रहती है, इसीलिए सरकार के द्वारा प्रतिवर्ष अप्रैल माह में एक नया स्केल ऑफ फाइनेंस जारी किया जाता है, यानी फसल वित्तमान जारी किया जाता है। उसी के आधार पर उस पूरे वर्ष उस जिले के सभी बैंक KCC loan किसानों को वितरित करते हैं। यानी जो नया स्केल ऑफ फाइनेंस सरकार के द्वारा जो फसल वित्तमान दिया जाता है उसी फसल वित्तमान के आधार पर, अब जैसे नया जो फसल वित्तमान है इस अप्रैल 2024 में जारी किया गया है, ये 31 मार्च 2025 तक चलता रहेगा और इसी आधार पर KCC loan किसानों को वितरित किया जाएगा। जो भी लिमिट इस स्केल ऑफ फाइनेंस में दी गई है, जो नया वित्तमान आया है बैंकों के पास अप्रैल महीने में, इसी के आधार पर आपको KCC loan दिया जाएगा। दोस्तों एक बात हम आप लोगों को सबसे पहले बता देना चाहते हैं कि यहाँ पर जो आपको KCC loan दिया जाता है वो आपको फसलों की लागत का पैसा दिया जाता है। आप अपने खेत में जो भी फसलें बोते हैं उसमें जो भी लागत आती है फसलों को तैयार करने में, उनका भंडारण करने में, उनके रखरखाव करने में, उसमें जो खेती में उसको तैयार करने में लागत आती है, उसका पैसा बैंक आपको KCC loan के माध्यम से उपलब्ध कराती है। इसका यह बिल्कुल भी मतलब नहीं होता है कि आपकी जमीन का सर्किल रेट क्या है, आपकी जमीन कितनी कीमती है, आपकी जमीन आबादी के नजदीक है, आपकी जमीन सड़क के नजदीक है, इससे कोई लेना देना बैंक को नहीं होता है। उसके आधार पर आपको KCC loan नहीं दिया जाता है। क्योंकि मैं जब मैं बैंक में होता हूं तो बहुत सारे किसान आते हैं अपनी इंतखाब लेकर के, जमीन का कागज लेकर के, और मुझसे बोलते हैं कि सर मेरे पास एक बीघा जमीन है, मुझे 5 लाख रुपए का लोन दे दीजिए, क्योंकि मेरी जो जमीन है वो हाईवे के बिल्कुल नजदीक है, या फिर मेरी जो जमीन है वो बिल्कुल प्लाटिंग एरिया में है, तो मेरी जमीन की वैल्यू बहुत अधिक है, मेरी एक बीघा जमीन है 50 लाख की है, 1 करोड़ की है। तो हम किसानों को समझाते हैं कि सर हम आपकी जमीन का पैसा आपको नहीं दे रहे हैं, हम आपको जो एक बीघा जमीन का KCC loan दे रहे हैं वो आप इस खेत में जो भी फसलें बोएंगे या फिर जो फसलें आप बोते हैं हम उसकी लागत का पैसा दे रहे हैं। उसमें जो फसलें तैयार करोगे उसकी फसलों को तैयार करने में जो उसकी लागत आने वाली है बैंक उसका पैसा देता है। तो ये चीज आप लोग दिमाग से बिल्कुल हटा दीजिए कि आपकी जमीन जितनी ज्यादा कीमती होगी आपको उतना KCC loan मिलेगा। ऐसा KCC loan में बिल्कुल नहीं होता है। आप अपने खेत में जो भी फसल बोते हैं, हो सकता है किसी किसान की जमीन 1 करोड़ रुपए बीघा हो, प्लाटिंग एरिया में हो, वो भी धान और गेहूं की फसल अपने खेत में बोता है। और हो सकता है एक ऐसा किसान हो जिसकी जमीन सिर्फ 5 लाख रुपए बीघा हो, यानी ऐसी एरिया में है जहां पर जमीन की वैल्यू ना के बराबर है, सिर्फ 5 लाख रुपए बीघा उसकी कीमत है।
और वो भी धान और गेहूं की फसल बोता है, तो दोस्तों वहां पर जो दोनों किसानों को KCC loan मिलेगा वो सेम अमाउंट मिलेगा। अगर एक लाख रुपए उस किसान को मिलेगा तो एक लाख रुपए इस किसान को भी मिलेगा, क्योंकि यहां पर KCC को जो लिमिट है वो फसलों की लागत से घटती बढ़ती है, ना कि जमीन की वैल्यू से घटती बढ़ती है। तो ये चीज आप लोग दिमाग से हटा दीजिए कि आपकी जमीन कीमती है तो ज्यादा मिल जाएगा, आपकी जमीन कम कीमत वाली है तो आपको कम मिलेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप अपने खेत में जो फसलें बोते हो अगर वो फसलें ज्यादा लागत वाली है तो निश्चित रूप से आपको KCC loan अधिक मिलेगा। अगर आपके खेत में कम लागत वाली फसलें बोई गई हैं तो आपको KCC loan कम मिलेगा। अब आते हैं मेन मुद्दे पर। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि नया स्केल ऑफ फाइनेंस सरकार के द्वारा जारी कर दिया गया है। ये प्रतिवर्ष अप्रैल माह में जारी किया जाता है। ये हर जनपद का अलग अलग स्केल ऑफ फाइनेंस यानी फसल वित्तमान होता है, उसमें सभी फसलें लिखी होती हैं। उस जनपद में जितनी भी फसलें होती हैं वो सभी उस स्केल ऑफ फाइनेंस में लिखी होती हैं और उसमें उसकी लागत भी लिखी होती है कि बैंक इसमें अधिकतम कितना लोन किसान को दे सकते हैं। तो उसी स्केल ऑफ फाइनेंस को लेकर के बैंक जब भी आपकी KCC की लिमिट जारी करते हैं तो उससे वो देख लेते हैं कि किसान के पास जमीन कितनी है और इसने कौन-कौन सी फसल अपने खसरे में दर्शा रखी है, और उसी के आधार पर वो स्केल ऑफ फाइनेंस के हिसाब से जो भी उसमें लिमिट बताई गई है उससे उसकी लिमिट तैयार कर देते हैं और उसका पैसा किसान को मिल जाता है। तो अब हम वीडियो में आगे आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पास में सिर्फ एक बीघा जमीन है तो दोस्तों आपको कितना KCC loan मिल सकता है इस नए वित्त वर्ष 2024-25 के लिए। यानी हम नए फसल वित्तमान से देखेंगे, क्योंकि इससे पहले जो हमने वीडियो बनाए हैं वो पिछले फसल वित्तमान पर थे, यानी जो पिछला स्केल ऑफ फाइनेंस था 2023-24 वाला, उस पर मैंने बताया था आप लोगों को कि एक बीघा खेत पर आपको कितना KCC loan मिलेगा। लेकिन आज जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूं वो मैं 2024-25 का जो नया स्केल ऑफ फाइनेंस आया है उसके आधार पर हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों यहां पर हम आपको पहले ही बता देना चाहते हैं कि जो नया स्केल ऑफ फाइनेंस जारी किया गया है इसमें ज्यादातर फसलों की लागत काफी ज्यादा बढ़ गई है, तो आपकी जो KCC की लिमिट होने वाली है वो काफी ज्यादा बढ़ने वाली है। अगर अभी तक आपको उ-, उसी फसलों में उसी एक बीघा खेत पर पचास हजार रुपए का KCC loan मिल रहा था, तो दोस्तों अब आपको निश्चित रूप से एक लाख रुपए का KCC loan उसी जमीन पर उसी फसल पर मिल जाएगा, क्योंकि फसलों की लागत लगभग डबल हो रही है। तो ऐसे में आपको KCC loan भी डबल मिल जाएगा। दोस्तों हम नए स्केल ऑफ फाइनेंस की बात करें तो यहां पर मुझे उदाहरण के लिए कोई एक जनपद लेना होगा, तभी हम आपको उदाहरण के माध्यम से समझा पाएंगे और तभी आपको, आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में भी आएगा कि मैं एक किसान हूं और मुझे अगर एक बीघा खेत पर KCC loan लेना है तो कितना मिल पाएगा। जब तक मैं उदाहरण से आपको नहीं समझाऊंगा आप लोग नहीं समझ पाएंगे। तो उदाहरण के लिए मैं यहां पर उत्तर प्रदेश का एक कन्नौज जिला ले लेता हूं। मान लीजिए आप उत्तर प्रदेश के कन्नौज जिले के निवासी हैं और आपके पास में सिर्फ एक बीघा जमीन है और आप अपने उस खेत में रबी के सीजन में आलू की फसल लगाते हैं और खरीफ के सीजन में धान की फसल बोते हैं। बहुत सारे किसान जायद की फसल में भी कोई उर्दमूंग बो देता है, कोई टमाटर की फसल लगा देता है। तो अगर आप लगाते हैं तो आपकी लिमिट निश्चित रूप से और ज्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि फिर तीन फसलें हो जाएंगी। लेकिन मैं यहाँ पर सिर्फ आपको दो फसलों का बताने वाला हूं। ज्यादातर जो बैंक होते हैं, ज्यादातर जो किसान होते हैं, ज्यादातर जो लेखपाल होते हैं, वो दो ही फसलें अपने खसरे में लिखते हैं और बैंक भी दो ही फसलों का KCC loan जारी करता है, चूंकि खसरे में दो ही फसलें लिखी हैं, एक रबी सीजन की, एक खरीफ सीजन की।
तो इसलिए यहाँ पर मान लीजिए मेरे खेत में दो फसलें होती हैं, रबी में मैं आलू बोता हूँ और खरीफ में मैं धान की फसल तैयार करता हूँ। तो ऐसे में मुझे कितना KCC लोन मिल सकता है? दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें, आप लोगों को जानकारी दें कि एक बीघा खेत पर आपको कितना KCC लोन मिल सकता है। उससे पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ जाए तो एक लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, इसी तरह के वीडियो कंटिन्यू आगे भी देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम आपको एक बात बता देना चाहते हैं कि मैं जिस एक बीघे की आज बात करने वाला हूं वो एक हेक्टेयर का एक बटा चार भाग, यानी एक हेक्टेयर का चौथाई हिस्सा होने वाला है, यानी एक हेक्टेयर में चार बीघे। आपके यहाँ एक बीघा कितने बिस्वे का होता है या कितने रकबे का होता है वो आप देख लीजिएगा, क्योंकि जो बीघा होता है वो कहीं पर बड़ा होता है, कहीं पर छोटा होता है। लेकिन मैं जिस एक बीघे की बात करने वाला हूं वो एक हेक्टेयर का एक बटा चार भाग होने वाला है, यानी मेरे यहाँ एक हेक्टेयर में सिर्फ चार बीघे होते हैं। तो मैं उस हिसाब से आपको बताने वाला हूं। मैं यहाँ चूंकि स्केल ऑफ फाइनेंस है वो हेक्टेयर में दिया गया है, मैं आपको बीघे का हिसाब से निकाल के बताने वाला हूं। तो मैं एक हेक्टेयर का एक बटा चार भाग का एक बीघा बना करके आपको बताने वाला हूं। आपके यहाँ एक बीघा कितने का होता है उस हिसाब से आप कैलकुलेट करेंगे तो आप भी अपने यहाँ के एक बीघे की लिमिट निकाल पाएंगे। दोस्तों मान लीजिए मेरे यहाँ जो किसान है वो मैंने आपको पहले ही बताया कि आलू और धान की खेती करता है। अब उसको एक बीघा खेत पर कितना KCC लोन मिलेगा? तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूं, कन्नौज जनपद का एक किसान है जिसके पास में सिर्फ एक बीघा जमीन है। उस एक बीघे में वो आलू बोता है और धान की फसल लगाता है, तो उसे कितना KCC लोन मिल सकता है? तो दोस्तों यहाँ पर हम आपको बताना चाहते हैं, आलू की जो लागत है इस बार बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। पहले यह जो लिमिट थी पिछले वर्ष 2023-24 के स्केल ऑफ फाइनेंस में वो एक लाख इक्कीस हजार रुपए प्रति हेक्टेयर थी, जिसे बढ़ा करके इस बार एक लाख अट्ठावन हजार रुपए कर दिया गया है। आप सभी को पता है फसलों की लागत प्रतिवर्ष बढ़ती जा रही है, खाद महंगी हो रही, बीज महंगे हो रहे हैं, पानी की लागत महंगी हो रही, डीजल महंगा हो रहा है, इन सभी को देखते हुए ट्रांसपोर्टेशन महंगा हो रहा है, इन सभी को देखते हुए जो सरकार है उन्होंने फसलों की लागत को यहाँ पर बढ़ाया है। तो जो आलू की लागत एक लाख इक्कीस हजार रुपए प्रति हेक्टेयर थी उसे एक लाख अट्ठावन हजार रुपए प्रति हेक्टेयर कर दिया है। इसके साथ दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं जो धान की लागत है उसमें ज्यादा बढ़ोतरी तो नहीं हुई है, लेकिन हाँ बढ़ोतरी हुई है। यहाँ पर जो धान की लागत है वो एक हेक्टेयर की तिरसठ हजार रुपए प्रति हेक्टेयर कर दिया गया है। तो तिरसठ हजार रुपए प्रति हेक्टेयर है धान की लागत और आलू की लागत है एक लाख अट्ठावन हजार रुपए प्रति हेक्टेयर। अब चूंकि मैं यहाँ पर सिर्फ आपको एक बीघे की जानकारी देने वाला हूं, तो एक बीघे में एक चौथाई हिस्सा होने वाला है एक हेक्टेयर का। तो आप एक लाख अट्ठावन हजार का जब चार से भाग देंगे तो लगभग ये चालीस हजार रुपए हो जाता है। तो आलू अगर किसान बोता है तो उसे चालीस हजार रुपए आलू की लागत का मिल जाएगा। वहीं धान की लागत की अगर हम बात करें तो यहाँ पर तिरसठ हजार रुपए है, तो लगभग सोलह हजार रुपए उसे धान की लागत का मिल जाएगा। तो दोनों को अगर हम जोड़ देंगे यहाँ पर धान और आलू की लागत एक बीघे के लिए, तो ये छप्पन हजार रुपए निकल करके सामने आ जाएगा, यानी चालीस हजार आलू का और सोलह हजार रुपए धान का, तो ये छप्पन हजार रुपए हो जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर बैंक आपको देता है दस परसेंट फसलों की भंडारण के लिए, तो छप्पन हजार का दस परसेंट आप निकालेंगे तो लगभग ये पचपन सौ रुपए हो जाता है।
अब दोस्तों इसके साथ में 20 परसेंट बैंक आपको देता है घरेलू उपभोग के लिए, रखरखाव के लिए, कि किसान जब अपने खेत में फसल बोएगा उसके बाद उसके घर का खर्च छह महीने तक कैसे चलेगा, क्योंकि जब उसके पास पैसा तो तभी आएगा जब उसकी फसल पक्के कट करके तैयार होगी, जब वो बेचेगा तो उसके घर का खर्च कैसे चलेगा। इसके लिए 20 परसेंट बैंक देता है उसके रखरखाव के लिए, घरेलू उपभोग के लिए। तो यहाँ पर 20 परसेंट का मतलब होता है लगभग ग्यारह हजार रुपए। तो ये अगर हम इन तीनों को जोड़ देंगे, 10 परसेंट और 20 परसेंट और छप्पन हजार, तो ये लगभग बहत्तर हजार पांच सौ रुपए हो जाता है। इन तीनों को जब आप ऐड करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, तो एक बीघे में आपकी जो फाइल पहले साल की लिमिट निकल करके सामने आई है वो है बहत्तर हजार पांच सौ रुपए। जो किसान कन्नौज जिले का है, अपने खेत में आलू और धान बोता है, उसे एक बीघा खेत पर मैक्सिमम पहले साल बहत्तर हजार पांच सौ रुपए का KCC loan मिल सकता है। अब दोस्तों आप सभी को मैं बता चुका हूं पहले भी कई वीडियो में कि आपकी जो KCC की लिमिट होती है वो प्रतिवर्ष 10 परसेंट बढ़ती रहती है। जैसे पहले साल आपको बहत्तर हजार पांच सौ मिलेगा तो इसका 10 परसेंट और बढ़ जाएगा नेक्स्ट ईयर, यानी आपकी जो KCC जारी होती है वो पांच सालों के लिए जारी की जाती है, यानी KCC आपकी पांच साल में एक्सपायर होती है। तो पहले साल आपको बहत्तर हजार पांच सौ रुपए दिया जाएगा, सेकेंड ईयर आपको उन्यासी हजार रुपए दिया जाएगा, थर्ड ईयर इसमें फिर से सात हजार रुपए के आसपास बढ़ जाएगा, सात हजार नौ सौ रुपए। तो ये आपकी लिमिट बढ़कर के लगभग छियासी हजार रुपए हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों छियासी हजार के बाद फिर आपका ये आठ हजार छह सौ रुपए बढ़ जाएगा, तो लगभग चौरानवे हजार रुपए हो जाएगी। और अगर हम पांचवें साल की बात करें, यानी जो फाइनल ईयर होगा, उसमें लगभग एक लाख तीन हजार रुपए उस किसान को KCC loan मिल पाएगा। जब किसान समय से अपने लोन की अदायगी करता रहेगा प्रतिवर्ष, तो उसकी लिमिट अगले वर्ष दस परसेंट अपने आप बढ़ जाती है, बैंक बढ़ा देता है। तो फाइनल ईयर वह किसान एक बीघे वाला पांचवें साल अपने उसी KCC loan से एक लाख तीन हजार रुपए तक विड्रॉल कर पाएगा। वहीं पहले साल वह सिर्फ बहत्तर हजार पांच सौ रुपए ही विड्रॉल कर पाएगा अपने उसी KCC खाते से। वहीं फाइनल ईयर में एक लाख तीन हजार रुपए विड्रॉल कर पाएगा उसी KCC खाते में। क्योंकि अगर वो टाइम टू टाइम यानी प्रतिवर्ष अपने KCC खाते का रिन्यूअल करता रहेगा, समय से अदायगी करता रहेगा, तो बैंक प्रतिवर्ष दस परसेंट उसकी लिमिट इंक्रीज कर देगा। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग एक बीघा खेत पर KCC loan एक लाख तीन हजार रुपए तक प्राप्त कर सकते हैं। अब आपके यहाँ आपको कितना KCC loan मिल सकता है, इसकी जानकारी के लिए आप लोग हमारे इंस्टाग्राम पर आइए, वहां पर आप लोग अपने जिले का नाम, अपने प्रदेश का नाम लिख करके अपनी फसलों का नाम अवश्य लिखें। आपके पास कितनी जमीन है और आप अपने उस खेत में कित कौन कौन सी फसलें बोते हैं, रबी सीजन में कौन सी फसल बोते हैं, खरीफ सीजन में कौन सी फसल बोते हैं और आप किस प्रदेश के हैं, किस जिले के हैं। अगर आप ये लिख करके हमें कमेंट में भेजेंगे तो हम आपको बता पाएंगे कि आपको एक बीघा खेत पर कितना KCC loan मिल सकता है। दोस्तों आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।